वहीं छह करोड़ 21 लाख की लागत से बनने वाले लघु सचिवालय का कार्य पाँच साल से भी ज्यादा समय पूरा हो गया, लेकिन ये कार्य पूरा नहीं हुआ। ठेकेदार की बड़ी लापरवाही देखने को मिली है, जिसके चलते तिरसठ लाख साठ हजार रुपए का जुर्माना भी लग चुका है। उसके बावजूद भी काम अधर में लटका हुआ है। अभी भी सचिवालय में बिजली कनेक्शन, फर्नीचर, लिफ्ट सहित कई काम अधूरे पड़े हैं। इसके शुरू होने में छह महीने का समय और भी लग सकता है। वहीं इसी मामले को लेकर बिल्डिंग हैंडओवर एसडीएम ने कहा है कि पहले कार्य पूरा करो। वहीं बार एसोसिएशन के अध्यक्ष सहित अन्य बार मेंबरों ने भी बिल्डिंग को लेकर सवाल उठाए और कहा कि ठेकेदार के साथ साथ अधिकारियों की भी ये लापरवाही है।
कि मिनी सेक्रेटरीट जो रतिया में बनना था वो अधूरा पड़ा है। 2016 में शिलान्यास हुआ था जो कि लगभग दो साल के अंदर पूरा होना था, 2018 में पूरा होना था, लेकिन फिर भी ठेकेदार को फाइन लगने के बाद उसने इजाज़त और मांगी जो कि दो साल के लिए एक्सटेंड कर दी गई, 2020 तक थी, लेकिन फिर उन्होंने कोरोना की आड़ लेते हुए फिर इसको एक्सटेंड करवा लिया, जो कि आज छः करोड़ इक्कीस लाख की लागत से बना हुआ मिनी सेक्रेटरीट आज सफ़ेद हाथी बना हुआ है। मेरे शहर के वासियों का, लोगों को इस बात का बड़ा दुख भी है और वो इधर उधर भी भटक रहे हैं कि सभी दफ्तर जो कि एक मिनी सेक्रेटरीट के अंदर आने चाहिए थे, आज वो नहीं आ पा रहे।
इसका टेंडर पास हुआ था, जिसको, जिसकी समय अवधि दो साल दी गई थी, वो दो साल में पूरा होना था, परंतु वो ठेकेदार की नाकामी लगाओ, प्रशासनिक अफसरों की नाकामी लगाओ, वो नहीं हुआ। ठेकेदार को भारी भरकम इसमें फाइन भी लगाया गया, दो अठासठ लाख के करीब बताते हैं भी उसमें लगा था।
अठासठ लाख के करीब लगा था।
उसके बावजूद ये सीमा अवधि इसकी 2020 तक एक्सटेंड कर दी गई। 20 में एक्सटेंड होने के बाद इसने कोविड का हवाला दे के टाइम फिर एक्सटेंड करवाया।
यहाँ जो मिनी सेक्रेटरीट बना है इसमें एक डीएसपी की पोस्ट एक खाली पड़ी है। डीएसपी होता है तो उसी के रिलेटेड कि ये है कि सब ये काम करवाने के लिए डीएसपी के लिए तो उनको फतेहाबाद जाना पड़ता है, तो एक स्पेशली यहाँ पोस्ट है और ऑफिस भी बन जाएगा तो सब लोग जो फतेहाबाद जाते हैं काम करवाने के लिए वो अपने यहाँ रतिया ही करवा सकते हैं। और तो काम जो पेंडिंग पड़ा वो देखो अब कब तक पूरा होता है।
कारण तो पीडब्ल्यूडी वाले अच्छी तरह से बता सकते हैं, परंतु अभी हमारे कोई बिल्डिंग हैंडओवर नहीं हो पाई है।
सर दो साल में ये तैयार होनी थी, 2016 में इसका टेंडर हुआ था, 18 में तैयार होनी थी। उसके बाद ठेकेदार को लेट के कारण फाइन भी लगा था अठासठ लाख रुपए का। अभी तक हैंडओवर हुई नहीं, खामियाँ।
हाँ तो काम क्योंकि।